तेसु प्रयासेसु एक विन्सती प्रयासाह एव सफलाह जाताह तेसु उन्मेसे प्रयासेसु प्रयास मुल सब्त है सब्त में प्ति बहु अचन का यह रूप है एक विन्सती प्रयासाह तो विन्सती का तात पर यह होता है 20 एक विन्सती का तात पर होता है 21 द्वा विन्सती त्रयों विन्सती चतूर विन्सती पंच विन्सती सब्त विन्सती अश्ट विन्सती नव विन्सती या उन त्रिन्सत या एक उन त्रिन्सत त्रिन्सत तो इस त तो एक विन्सती प्रयासाह, एक 21 प्रयास, एव यह निश्चय वाचक अव्यपद है, अव्यव्यपद होते हैं, जिनका सुरूप किसी भी वाक्य में प्रयुक्त करने पर परिवर्तित नहीं होता है, नव्ययम तद अव्ययम, तो एव कतात पर होता है ही, सफलाह सफल जाताह हुए, जाताह, यह पद कैसे बनता है, जन धातु अक्तव प्रत्य बहुवचन का यह रूप है, इस तरह से बनता है, जाताह, तो तेसु प्रयासेसु, जो 51 प्रयास अब तक संसार में हुए हैं, उनमे से, 51 में से, एक विन्सती प्रयासाह, एव सफलाह जाताह, प्रयास जो है सफल हुए हैं और से प्रयास जो है किसी न किसी तक्निकी तुरूटियों के कारण से सफल नहीं हो पाए हैं प्रयासे स्मिन अमेरिका देशस्य प्रथमह प्रयास अपी वीफलह जात है प्रयासे स्मिन यह संधी उक्तपद है संधी प्रिथक करने तो रूप बनेगा प्रयासे धन अस्मिन इती प्रयासे स्मिन यह पूर्वरूप स्वरसंधी का प्रयोग हुआ है तो प्रयासे, प्रयास मूल सबता है, सब्तम वियुक्ति, एक वचन का यह रूप है, इसका तात पर होता है, प्रयास में, असमिन, इस प्रयास में, अमेरिका देशस्य, अमेरिका विश्व को प्रतिश्थित देश है, तक्निकी ज्यान के विशाय में, या कहें कि वैस्विक म नहां सक्ति जो कहते हैं उनमें अमेरिका का प्रभुत्व है तो ऐसे अमेरिका देश का प्रथमाह प्रयास है पहला प्रयास यहां पर ध्यान दीजेगा जैसे प्रथमाह कहते हैं और एकाह कहते हैं दोनों में भेनता क्या है दोनों संख्या को बताते हैं एक कहते हैं तब भी संख्य को बता रहे हैं अब प्रत्मह काते तब भी संख्या को बताता है लेकिन दोनों में भेद क्या है एक क्रमवाकी संख्या को बताता है जैसे प्रत्महा अगाराशár अपी का मतलब होता है भी निस्चेवाचक अव्याइपद है वीफलह ना सफलह इती वीफलह जात ह हुआ अमेरिका का अमेरिका जैसे प्रतिश्चित देश जो है उसका भी पहला प्रयाज जो है वीफल हो गिया था अर्थात सफल नहीं हुआ था नासा चत्तु सश्च्युत्यकोन विंसती खृस्त्ताबदे मैरिनर नव मिशन इती माध्यमेन मंगल ग्रह कक्छं प्राप्तवान तो अमेरिका का पहला प्रयास तो विफल हो गिया किन्तो फिर भी देखिए यदि हम कोई कारी करते हैं और प्रथम बार में ही है यदि हमें या तो सफलता मिल सकती है या असफलता मिल सकती है सफलता मिल गई तब तो हम आगे बढ़ जाते हैं और असफलता मिली तो असफलता से हमें सीख लेते हुए आगे बढ़ना है कि हमारी कमी कहां रख गई उस कमी को खोजना है और उस कमी को दूर करते हुए उन कमीयों को न दुहराते हुए हमें आगे बढ़ना है जीवन में गलतियां होना स्वभाविक है लेकिन उन गलतियों क तो आगे बढ़ना है ऐसा करेंगे तो निश्यत रूप से हम एक ने एक दिन सफल अवस्य होंगे तो अमेरिका ने जो पहला प्रयास किया वह आसफल हुआ लिकिन फिर भी अमेरिका अपने उस मिशन में अपने उस प्रयास में अपने उस उद्याष की प्राप्ति में सदय लगा रहा इसलिए नासा की द्वारा चतु स्टைतर एकुर विनसति खृष्टापद अरथाथ खृष्टापद ही कहते हैं इस्वी सन को जैसे सन का मापक होता है इस्वी सन कहते हैं तो उसके लिए हैं संस्क्रित में ख्रीश्ताब्द सब्द का प्रयोक किया जाता है तो ख्रीश्ताब्द 10 विशनमे सन 1964 इस विशनमे मैरिनर ondhsham say till zero मीशन इती माध्यमें reclique मैरिनर 9 यह क्या है एक मीशन का नाम है एक कारिक्रौन योजनका नाम है इसकी माध्यम से मंगल ग्रह कक्षम प्राप्तवान मंगल ग्रह की कक्षा को प्राप्त करने में सफल हुआ माध्यमेन माध्यम मूल सब्द है तृतियोज भक्ति एक वचन का यह रूप है अच्छा यह कहा जाए कहें कि नासा चतु सश्ट युत्तर एकोन विन्सति ख्रेश्टाब दे मैरिनर नौ मिसन इति माध्यमेन मंगल ग्रह कक्षम प्राप्तवान असमिन वाक्य क्रिया पदम चिनुत अर्थात इस वाक्य में क्रिया पद चून कर लिखिए यह कहा गया तब उत्तर क्या होगा यहां क्रिया पद क्या है तो क्रिया पद आपको पहचानना है तो क्रिया अर्थात धातु धातु का रूप कौन सा यह देखिए धातु कहा है और धातु में कौन से प्रत्या का यो यहां प्रत्या है, पूर्लिंग का यह रूप है, और इसका तात्पर यह होता है, प्राप्त किया, तो नासा ने सन 1964 में मैरिनर 9 मीशन के माध्यम से मंगल ग्रह की कक्षा को प्राप्त किया, अर्था उस समय वो सन 1964 में वह सफल हुआ, नासा यह एक सब्द आया है, नासा क्या है, जैसे हम भारक में इसरो कहते हैं, भारती अंतरिक्ष अनुसंधान, संगठन, वैसे ही अमेरिका में जो इस्थापीत है, वैमानिकी के छेत्र में और अंतरिक्ष ज्ञान के छेत्र में, तो उसके लिए नासा सब्द का प्रयोग किया जाता है, नेशनल एरा नॉटिक्स एंड इस्पेस एड मिनिस्ट्रेशन, इसका संग्छिप्त रूप है नासा, राश्ट्रिय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन, ये हिंदी में इसका नाम है, तो यह नासा जो है वह, संयुक्त राज अमेरिका की सरकार की वह साखा है, जो अंतरिक्ष अंड वेशन, वैज्ञानिक खोज, तथा वैज्ञानिक संसोधन से संबध है, और मैरिनर 9 की चर्चा करते हैं, मैरिनर 9 क्या है, यह प्रतम अंतरिक्ष विमान था, जिसने किसी दूसरे ग्रह पर दस्तक दिया था, किसी दूसरे ग्रह तक पहुँचने में सफल रहा था, अमेरिका अंतरिक्ष यान मैरिनर 9, 30 मएं 1971 को मंगल की कप्छा में प्रवेश किया था, तो कभी-कभी प्रस्न पूछा जाता है, इसरो, यह क्या है, यह नासा क्या है, तो इसका उत्तर, आप चोकि पाच्च को जब भली भाती पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, तो निशित्रिश से उसका उत्तर दे सकते हैं, चली, आगे बढ़ते हैं, सामान्य तया अंतरिक्ष अन्वेशनष्य कारक्रमह अति व्यसाध्य भवती, परंच अस्माकम मंगल कारक्रमष्य इदम वैशिष्ट्यमस्ति, यदत्र अतिव निवनम धन मेव व्यई भूतं, सामान्य तया, सामान्य रूप से अंतरिक्ष अस्य, अंतरिक्ष मूल सब्द है, सश्ट्य भक्ति एक वचन का यहां प्रयोग हुआ है, इसका तात्प्यर होता है, अंतरिक्ष के, अन्वेशनष्य, अनुधन एशन, के योग से बनता है, अन्वेशन, अनुपसर्ग है, तो अन्वेषण अस्य अर्थात खोज या अनुसंधान कारक्रम है तो अंतरीक्ष अन्वेषण कारक्रम है अतिव्य साध्य भवती बहुत अधिक व्य से साधने वाला कारीहर्थात बहुत अधिक खर्चिला कायरक्रम होता है, परंच परमधन्च एथि परंच यहाँ पर व्यांजर्ण संधी का प्रेयोग हुआ है और इसका तात्पर होता है परन्तु अस्माकम मंगल कायरक्रम अस्य हमारे देश भारत का जो मंगल कायरक्रम मंगल ग्रह पर यान भेजने का जो कायरक्रम था वह इदम वैसिष्ट्यम अस्ति इदम मतलब यह यह दर यह द धन अत्ह तर यहां पर विजन सथी का प्रयोग हुआ है जो यहां अतीव अतीधन इव इति अतीव यह पर दिर्गस्वर संथी का प्रयोग हुआ है अर्थात यहां भारत का जो मंगल कारक्रम था उसका यह वैशिष्ट है कि यहां बहुत कम धन व्याय करके इस कारक्रम में सफलता प्राप्त की गई है परंच असमाकम मंगल कारक्रम अस्य परंथु हमारे मंगल कारक्रम का इदम वैशिष्टम अस्ति यह विशिष्टता है यदत्र की अतीव नियूनम धनमेव की बहुत कम धन व्याय भूतम बहुत कम धन का व्याय यहां हुआ अस्मिन भूतम भूध हातु है अक्त अप्रत्य के प्रयोग से यह बनता है अस्मिन कारक्रमें पंचास दूत्तर चतुसत कोटी रूप्य कानी निवे सितानी अस्मिन कारक्रमें इस कारक्रम में पंचास दूत्तर चतुसत कोटी अर्थात चार सव पचास रूप्य निवे सितानी कोटी का मतलब होता है करोड चार सव पचास करोड रूपे का निवे सितानी इस संपूर कारक्रम के लिए जो लागत थी वो 450 करोड रूप्य का था तो इतने रूप्य इस कारक्रम में निवेंस किये गए थे निवेंस इतानी ये सब्द कैसे बनता है नी उपसर्ग है वी सधातु है अक्ता प्रत्य है और नपुन सकलिंग बहु वचन का यह रूप है त इस अक्ता नपुन सकलिंग बहु वचन इती निवेश इतानी तो निवेश किये गए इस कारक्रम में 450 करोड रूपिये निवेश किये गए एतावत धनम इतना धन न्यूनम आसीत कम था ये इतना जो 450 करोड की जो रासी कह रहे हैं सुनने बहुत लगता है लेकिन अन्य देशों में जो ऐसे अंतरिक चकारक्रमों में जो व्याय होता है रासी उसकी तुलना में देखें तो बहुत कम है इसलिए कहा गया एतावत धनम न्यूनम आसीत यह जो धन व्याय हुआ यह बहुत कम था अन्य देशा पेक्छया अन्य देशिया पेक्छया कैस से कम है अन्य देशों की तुलना के साथ हम देखें तब यह कम है यहां पर यह जो सब्द आया है अन्य देशिया पेक्छया यह संधी उक्तपद है संधी प्रिथक करें तो रूप बनता है इसका अन्य देशिय धन अपेक्छया अन्य देशों की अपेक्छा से दूसरे देशो में ऐसे कारक्रमों में जितना धन व्याय होता है उसकी तुलना में भारत में इस मंगल कारक्रम में जो धन व्याय हुआ वह बहुत कम है अपीच और भी नासायाह नासा का मावेन मिशन इत्यस्य व्यईभूत धनस्य दसमह भागह वर्तते अपीच और भी नासायाह नासा का मावेन मिशन मावेन क्या है? मावेन कहते हैं Mars at most fair and volatile evolution इती मावेन तो मावेन क्या है? यह नासा के द्वारा मंगल ग्रह के परिवेश के अध्यायान हेतु बनाया गया अंतरिक्ष सोधयान है तो नासा यह मावेन मिशन तो नासा का यह जो मावेन मिशन है इत्यस्य इती धन अश्य इती इत्यस्य इसका इस मावेन मिशन में नासा के द्वारा व्यई भूत धन अश्य जितना धन व्याय किया गया था तस्य दसमह भागह वर्तते अर्थात नासा ने मावेन मिशन में जितना धन व्याय किया था यह 450 करोड रुपिया भारत ने जो इस मंगल अभियान में खर्च किया वह केवल उसका दस्मा भाग है दस्मा भाग है दस्मा भाग ही है अर्थात बहुत कम धन व्याय करके इस कारक्रम में भारत ने सफलता प् अतोत्य धीकम धनमतु वैदेशिक चल चित्र निर्माने निवेशितम भवती भारत ने यह जो 450 करोड रूपिये का निवेश इस कारक्रम में किया इस आताह अत्य धीकम अती अधीकम यह संधियुक्त पत्द है अतोत्य धीकम यह एक संधियुक्त पत्द है अताह धन अती धन अधीकम इती अतोत्य धीकम आताह धन अती यहाँ पर विशर्व संधी का प्रयोग है अती धन अधीकम यहाँ पर यानस्वर संधी का प्रयोग है तो आता हा इसलिए अती अधिकम बहुत अधिक धनम्तु धनतों भारत ने जितना धन्व्य किया है उससे बहुत अधिक धनतों वेदेसिक चल चित्रनियर्माने विदेशों में चल चित्रन इर्मान में अर्थात फिल्म बनाने में सिनेमा बनाने में निवेशितम भवती निवेश किया जाता है अर्थात भारत ने यह जो अंतरिक्ष यान मंगल ग्रह पर यान भेजने का जो कारक्रम बनाया और उसमें 450 करोड रूपिय का निवेश किया इससे अधिक धन का निवेस तो विदेशों में चल चित्र अर्थात फिल्म के बनाने में किया जाता है इसलिए कहा गया वैदेशिक चल चित्र निर्माने निवेसितम भवती विदेशों में चल चित्र निर्मान में इससे अधिक निवेस किया जाता है भारत हा तरल मोटर इती प्रवीधिना मंगल कक्षायाम मंगल यानम स्थापित वान अब प्रस्ण उचता है कि जब अमेरिका ने मावेन के माध्यम से जो मार्स मिशन किया उसमें जितना धन व्याय हुआ उसका दसवां हिस्सा भारत में व्याय करके सफलता प्राप्त कर लिया ऐसा कैसे संबह हुआ तब यहां पर भारत ने अपना तक्निकी कौसल का उपयोग करते हुए तरल मोटर इस प्रवीधि का उपयोग किया और इसके माध्यम से सरलता पूर्वक और सफलता पूर्वक मंगल यान को इस्थापित करने में वह सफलता प्राप्त किया तो भारत ने तरल मोटर इस प्रवीधि से मंगल कक्छायां मंगल ग्रह की कक्छा में मंगल यानम मंगल यान को इसको स्थापित वान स्थापित किया क्या किया अमेर्का जिस विधी का जिस तक्निकी ज्यान का उप्योग करता था उसके इस्थान पर भारत ने एक ने तक्निकी ज्यान का परिचे दिया और तरल मोटर इस प्रविधी का उप्योग करते हुए सफलता प्राप्त किया ततह पूर्वम नहीं कश्चन दे सह एता द्रिशाय कारिक्रमाय तरल मोटर इती प्रविधिम प्रयुक्त वान ततह इससे पूर्व ततह उसके बाद पूर्वम नहीं कश्चन दे सह भारत ने जो किया इससे पुर्व नहीं कस्चन देशा कस्चन कह धन चन इती कस्चन चन यह क्या है यह अनिश्चय वाचक अव्यःपद है कहके साथ में इसका योग हुआ है अर्थात कोई भी देश इससे पहले कोई भी देश एता द्रिसाय कारक्रम HIM इस प्रकार के कारक्रम के लिए अंतरिक्षकारक्रम के लिए तरल मो टर इती प्रविधी wanna प्रयुक्तवान की सीभी देश ने तरल मो लेक्टर प्रविधी का प्रयोग ऐसे कारक्रमों के लिए नहीं किया था। प्रयुक्त-वान। यह सब्द कैसे बनता है। प्रउपसर्ग है। युज धातू है। अक्तवत प्रत्य का प्रयोग है। इस तरह से रुप भारत ने किया यह चंद्रमा ग्रह की कक्छा में प्रवियस के लिए किया जाता है तो यता है जो प्रायह अर्था प्रायह या सधेव अश्य इस प्रविधेह प्रविधी का प्रयोग काता है चंद्रग्रह की कक्छा में अर्था चंद्रमा जो उपग्रह है उसकी कक्छा में किसी उपग्रह को क्रित्रिम उपग्रह को भेजने के लिए क्रियते किया जाता है प्रविधी सब्द है इसका सश्ट्री भक्ति एक वचन का प्रयोग करते हैं तो वहाँ पर रूप बनता है प्रविधेह तो यहां प्रविधेह सब्द आया है अच्छा यहां ध्यान देने के बात है कि जिसे प्रायह यह जो सब्द है इसका प्रयोग हम प्रायह कहते हैं या क यता प्रायाह अश्य प्रविधेह प्रयोगाह चंद्र ग्रह कक्छा प्रवेशाय क्रियते असमिन वाक्ये प्रयुक्त क्रियापदम चिनुत अर्थात यह जो वाक्य है इस वाक्य में हमों क्रियापद का चैन करना है तो क्रियापद क्या है यहाँ पर क्रियापद है क्रियते क्रीध हातू है यहाँ पर आत्मने पद लटलकार आत्मने पद के पत्य का प्रयोग किया गया है लटलकार आत्मने पद प्रथम पुरुस एक वचन का यहाँ प्रयोग किया गया है अर्थात इसका तात पर होता है किया जाता है PSLVC 25 अर्थाद 25 यह क्या है? यह है Polar Satellite Launch Vehicle अर्थाद द्रूविय उपग्रह प्रक्षेपन यान तो इस प्रक्षेपण यानेन, यान सब्द में तृतिय अभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, तो रूप बनता है यानेन जैसे फल सब्द कहें, फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, फलेन, फलाभ्याम फलेई, वैसे ही यान सब्द है यानम याने यानानी यानम याने यानानी यानेन यानब्याम याने हैं तो यानेन तुरितिय बन भक्ती एक वज़न का यह रूप है तो प्रखेपक यानेन तो इस PSLVC25 प्रखेपक यान से मंगल यानम प्रकषिपतह मंगल यान को प्रक्षेपित किया गया अर्थात भेजा गया छोडा गया जब प्रक्षेपक यान से मंगल यान को छोडा गया तब मंगल यानस्य गती ही मंगल यान की गती प्रति निमेसम अर्था निमेस कहते हैं मिनट को प्रतिक मिनट 22.57 किलो मीटर परिमीता आसित अर्थाथ इसकी गती जो है इस मंगल यान की जो गती है जब मंगल की कक्षा में प्रवेश किया अर्थात प्रक्षेपक यान से जब इसको छोड़ा गया तो मंगल यान की गती जो है 22.57 किलो मीटर निर्धारित की गई थी वैज्यानिक आह गती नियंत्रणम कृत्वा प्रति निमेसम चतुर दसमलव सट कीलो मीटर परिमीतम कृतव वैज्यानिक आह वैज्यानिक सब्द है और इसमें प्रत्मविभक्ति बहुँ चन का यह रूप है इसका तात पर रिषता है वैज्यानिक लोगों ने गती नियंत्रण करके एस मंगल यानकी गती नियंत्रण कृत्वा कृत्वा प्रत्य का प्रयोग हुआ है और इसका तातपरी होता है करके तो वैज्यानिकों ने गती नियंत्रण करके प्रती निवेसं प्रत्य एक मिनट 4.6 किलो मेटर परिमेटम तक परिमेटम अर्थब सीमित क्रित वन्तह कर दिया क्रित वन्तह यह सब्द कैसे बनता है क्रित वन्तह सब्द बनता है क्रित हातु अक्तवत प्रत्य बहु वाचन का यह रूप है प्रत्थम भक्ति बहु वाचन का यह रूप है कृत वन्ता है क्रित वन्तegeक या और अक्तवत्वत करते हैं तो उससे बनेंexisting का प्रतियां का प्रयोग करते हैं उससे बने हुए bang지막 पूर्णिंग एक वचन में हुआ और पूर्णिंग दिद्वी वचन में चाहिए प्रत्मई भक्ति तो कृत्वान रितवन्तव खृत्वन्तव इस तरह से इसका रूप बनता है तो यहां जो सब्दा आया है वह क्या है कृत्वन्तव अर्थात कि वैज्ञानिकों ने गति न नियंत्रण किये आयम कारक्रम हा आयम कठिन तमहा आसीत आयम मतलब यह कारक्रम हा यह कारक्रम कठिन तमहा आसीत बहूत अधिक कठिन था क्यों क्योंकि प्रक्षेपन यान से मंगल यान को प्रिथक कर दिया गया छोड़ दिया गया अब मंगल यान जो है उसकी गति को निय नियंत्रिंत पहरा निय कुछा, आधर। बैठे नियंत्रित करना क्या यह सरल कार्य है सामार इरुसे इसकी कलपना भी नहीं कर सकते ऐसे दूसकर कार्य को वे वज्यानिक जो है करने में लगे हुए थे इसलिए कहा गया आयम कारक्रमा कठीनत महा आसीत यह कारक्रम बहुत कठीन था यताह क्योंकि आत्रावधेता यम आसीत यत यानस्य गती एतावन मद्दा माभवतु येन तत यानमंगलस्य अधिकरने ध्वस्तम भवेत अब यह कारक्रम कठीन क्यों था यह देखिए कठीनता यहां पर यह है कि यदि उसकी गती नियंत्रन कर रहे हैं 22.57 किलोमेटर की गती से वह जा रहा था उसको अब नियंत्रित करके 4.6 किलोमेटर यह किया गया अब यह ऐसा गती का नियंत्रन तो कर रहे हैं साथ ही साथ गती नियंत्रन करने में हम इस बात का भी धियान रखना है कि उसकी गती इतना कम नहों कि कि हमारा जो उपग्रह है वह मंगल ग्रह का जो कक्ष है उससे ही वह बाहर चला जाए क्योंकि हमको भेजना है मंगल ग्रह में तो गती न तो बहुत जादा हो न बहुत कम हो इस बात का विशेश ध्यान रखना पड़ा रहा था तो इसलिए यहां पर यह ध्यान रखना आवश्यक था कि यत यानश्य गति है यान की जो गति है वो एतावन मंदा यह संधियुक्त पद है एतावत धन मंदा अर्था इतना मंद मा भवतू इतना धीमा न हो जाए भवतू भूधातू लोटलकार प्रथम पूरुस एक वचान का है रूप है भवतू भवताम भवन्तू इस तरस इसका रूप बनता है तो इसकी गति जो है इतना मंद इतना धीमा न हो येन जिससे तत्यानम वह यान मंगल मंगलस्य अधी करने मंगल की पहुँच से धस्तम भवेत अर्थात मंगल का रास्त ही भटक जाए ऐसा माभवेत ऐसा न हो इसका विशेश धान ध्यान वज्यानिकों को रखना पड़ा रहा था अपिच्च और भी किवल इतना ही ने और भी यानस्य वेगह एताद्रिसह तिव्रह नस्यात येन तत मंगल कक्छात बही है अंतरिक्छे विलुपताम आपनु यात और साथ ही साथ उस यान की जो गती है वहाँ बहुत अधिक कम नहों कम होगा तो मंगल कक्छा से बाहर चला जाएगा या बहुत अधिक तीवर भी नहीं हुना चाहिए तीवर होगा तब क्या होगा तब और मंध होगा तब दोनों ही स्थिती में संकट का सामना करना पड़ता है तो वास्ता में यान के मार्ग में परिवर्तन करनी की आवशक्ता अनुभव की जा रही थी उसके गती को नियंत्रण करनी की आवशक्ता अनुभव की जा रही थी मंगल यान की गती नियंत्रण करना वास्ता में बहुत कठीन कारिय था क्योंकि यदि यान की गती मंगल के गुरुत्वा करसंड से कम हो गये तो मंगल जो है उस यान को अपनी और खीच लेता और अपनी और जब वह खीच लेता तब वह यान मंगल की सतह से टकरा कर नर्ष्ट हो जाता और यदि गती अधिक हो जाती अधिक तिव्र हो जाती तब वह मंगल की कख्छा से बाहर हो जाता आताह चुनावती गृत्वा करसंड से सामज़स से इस्थापित करने की थी गती अधिक होती है तो मंगल की कख्छा से वह यान बाहर जा सकता है और यदि गती कम होती है तो मंगल में जो गृत्वा करसंड है वो उस यान को अपनी और खीच लेगा और खीच लेगा तो क्या होगा उससे टक्रा करके फिर वह यान जो है नश्ट हो जाएगा इसलिए वैज्ञानिकों के समक्ष एह महती चुनोती थी तो अपी यानस्य वेगह एताद्रिशा तिवरह न स्यात तो यान का वेग जो है इतना अधिक न हो येन जिससे तत मंगल कक्षात बहिह अंतरिक्षे विलुपताम आपनू याद कि जिससे वह यान जो है मंगल ग्रह की कक्षात से बाहर अंतरिक्ष में चला जाए और सब तद ils इयां का वेग साफ बार परीवरतित किया गया यह के इसकोलाएब Experiment सबाद करों समेंतिनुर्ण आप onboard जिरे समानमचुन आपक्रष्ण से साथ बार यह जो मंगल यान भेजा गया था उसकी गती को परिवर्तन किया गया मंगल यानेन सार्धम कती पयानी प्रयोगात्मकानी उपकर्णानी यंत्रानी चापी प्रेशितानी प्रेशितानी अब यह जो मंगल यान भेजा गया किवल मंगल यान नहीं भेजा गया अपीतु सार्धम उसके साथ कतीप यानी कुछ प्रयोग गात्मकानी प्रयोग के लिए उपकरनानी और अन्य उपकरनों को यंत्रानी चापी और यंत्रों को भी प्रेशितानी भेजा गय प्रवेजा गया उसके साथ में और भी प्रयोग करने के लिए और भी चीजों को जानने के लिए खार्नों को प्रयोग सामगरियों को यंत्रों को भी भेजा गया और जो अन्य उपकरण भेज़े गए उनमें चाया गरहक यंत्रेन, जिससे चाया चित्र करसन किया जाता है या समान निभासा में कहें तो जिससे फोटो खीचा जाता है या कहें कि कैमरा जिसको हम कहते हैं उस कैमरा को भी उस मंगल यान के साथ भेजा गया क्यों भेजा गया क्योंकि जैसे जैसे वह उसके समीप पहुँचता जाएगा वह उसका फोटो खीचता जाएगा और फोटो तेसु छाया ग्राहक यंत्रेन मंगल ग्रह यानस्य प्रवेसे एव जिस समय यान मंगल ग्रह में प्रवेस कर रहा है उस समय यानस्य प्रवेस समय यान के लिए अन्य उपकरणों को भी मंगल यान के साथ भेजा गया वस्तुतह वास्तमे अश्य प्रयोगस्यो देश्यम तत्र जीवनास्तित्वस्य अन्वेश्णम एव वस्तुतह वास्तमे या यथातमे अश्य इसके प्रयोगस्यो देश्यम यह संधी उक्तपद है संधी प्रिथक्कने तुरूप होता है प्रयोगस्य धन उद्देश्यम इति प्रयोगस्यो देश्यम प्रयोगस्य प्रयोग के उद्देश्यम उद्देश्यकों तत्र बने वहां जीवनास्तित्वस्य जीवन धन अस्तित्वस्य इति जीवनास्तित्वस्य जीवन धन अस्ति जीवनास्तित्वस्य यहां पर दिर्ग स्वरसंदी का प्रयोग हुआ है। जीवन के अस्तित्व का अन्वेश्ण में पता लगाना था, खोज करना था कि वास्ता में वहाँ जीवन का अस्तित्व है या नहीं। केवल जिस धरा में हम रहते हैं, जिस प्रित्वी में रहते हैं, उस प्रित्वी में ही जीवन संभा हुए। क्या ब्रह्मांड जी जो इतना विसाल है, जितका एक मामूली सा अंसा है या प्रित्वी उस पर ही जीवन संभा हुए। क्या ये जो विसाल ब्रह्मांड है, इसके किसी भी अन्य, ग्रह, तारे, नक्षत्रों हैं, इन में से कहीं भी जीवन का अस्तित्व नहीं है या है। इसका पता लगाना आज भी वग्यानिकों के लिए निरंतर चुनोती है और वग्यानिक इस कारिक को साधर रहे हैं। तो मंगल ग्रह पर जब यह यान भेजा जा रहा है, भेजा गया, तो उसमें भी उद्देश यह है कि मंगल यान में वास्तव में जीवन है या नहीं, इसका पता लगाना। तो किम ब्रहमांडे, क्या संपून ब्रहमांड में प्रिथ्वी ग्रहे एव कि एवल प्रिथ्वी ग्रह में ही जीवाह विद्यनते, जीवन विद्यमान हैं। इति मूल प्रश्ण यह मूल प्रश्ण है और इसे मूल प्रश्ण को लेकर वग्यानिक तरह-तरह के प्रयोग कर रहे हैं कभी चंद्रामा में उपग्रह भेजते हैं कभी मंगल में भेज रहे हैं कभी और जो जितने इस तरह के प्रयास की हो रहे हैं वे सभी इन सभी का उद् यह जल का अस्तित्व है यह पता लगाना वज्ञानिकों का मुख्य धे रहा है इते मूल प्रशन हस्ती यह मूल प्रशन है अपी च किम मंगले जीवनम आसित आहो स्वित भविश्यतिवा अपी च अपी का मतलब होता है भी च का मतलब होता है और ये दोनों जो है अव्याय वाचक पद हैं किम मतलब क्या मंगले मंगल में अर्थात मंगल ग्रह में जीवनम आसित जीवन था अभी जीवन है की नहीं या दूसरा भूत अर्थात पहले वास्ता में वहां जीवन था की नहीं था जीवन था तो कोई वहां कुछ प्रमान होगा कोई सबूत वहाँ होगा, कोई निसानी होगी, जिसके धार पर कहा जा सके कि हाँ, यहाँ जीवन था, इसका पता लगाना, इसका ज्यान करना, आहो स्वीत अथवा भविश्यतिवा, या भविश्यमे कभी वहाँ जीवन संभाव हो सकता है, इसका भी पता लगाना, क्या आज अच्छा जीवन है क्या पहले जीवन था इसका पता लगाना आहो स्वीत भविषयतिवा अथ्वह भविषय में कभी वहाँ जीवन संभाव होगा इसका पता लगाना ये मंगल यान का उड़ेश्च है इसी उपक्रम के कारण विभिन वैज्यानिक विभिन देश सतत खोज कर रहें निरंतर कर अनुसंधान में लगे हुए हैं केवल इतना ही नहीं केवल जीवन बसका पता नहीं लगाना है वहां था की नहीं, है की नहीं, या होगा की नहीं, केवल इतना नहीं, अपीतु तस्याधारश्य, उसके आधार का अध्यान, उसकी जो सतह है, मंगल ग्रह की जो सतह है, इस सतह का अध्यान करना, कि वहां की सतह जो है किस प्रकार की है, उसकी प्रकृति क्या है, संरचना या उसकी संरचना कैसी है इसकी जानकारी प्राप्त करना इसका अन्वेशन करना वातावरण अस्य वहां का वातावरण कैसा है क्या वहां के वातावरण में हवा है की नहीं है वहां आक्षिजन है की नहीं है नाइट्रोजन है की नहीं है इसका पता लगाना क्योंकि यदि खार का भूतल का संरचना का वातावरण से तत्रस था और वहां के संपूर्ण वातावरण का क्या जीवों के उप्यूक्त वातावरण है वहां जीवन संभव होगा तो इन सब का पता करना ये खनीच्पदार था और वहां की जो संरचना है उस संरचना में जिस तरह से यदि हम धरा की बात करते हैं धर्ती की बात करते हैं तो यहां तरह तरह के जो खनीच्पदार्थ यहां मिलते हैं प्रकृती में क्या इसी तरह के जो खनीच्पदार्थ हैं वहां मंगल ग्रह में भी ये इस तरह के खनी कि मंगल ग्रहे जला से अस्तित्व आसीत। क्या मंगल ग्रह में जल का अस्तित्व था। क्या अभी वहाँ जल है। क्या पहले वहाँ जल था या कभी भभुषय में वहाँ जल हो सकता है इन सब का पता लगाना इन सब का अनुसंधान करना ये वज्ञानिकों के लिए मूल प्रश्णा है और इसमें इसका समाधान के लिए विसतत अध्यान सील है इसलिए लिखते हैं किम मंगल ग्रहे क्या जल का अस्तित्व था किमत्र रक्त ग्रहे मिथेन अस्तिवान यतह तस्यास्तित्व मेव जैविकं क्रिया कलापं निर्दी सती एते प्रस्णाह अपी सोधनियाह किमत्र रक्त ग्रहे क्या या किमत्र का ग्रहे क्यूंकि मंगल ग्रह को आप देख रहे हैं यहां लाल रंग का दिखाई दे रहा है इसलिए इसको रक्त ग्रह भी कहा जाता है रक्त के मतलब होता है लाल तो लाल रंग का जो ग्रह है उसको रक्त ग्रह कहते हैं तो की मत्र क्या यहां लाल ग्रह में अर्थात मंगल ग्रह में मिथेन अस्तिवा अभी तक बात कर रहे थे अक्सिजन की अभी तक बात कर रहे थे नाइट्रोजन की, लिकिन अब वज्ञानिक ये भी कहते हैं, क्या वहाँ मिथेन भी है, वा न, अथ्वा नहीं है, वा का मतलब होता है, अथ्वा न का मतलब होता है नहीं, ये दोनों अव्याव अचक पद हैं, यतह जिससे तस्यास्तित्वम एव, तस्यास्तित्वम एव यहाँ पर दिर्गस्वर संधी का प्रयोग हुआ है, अस्तित्वम एव यहाँ पर वियंजन संधी का प्रयोग हुआ है, तो इस तरह से एक सब्द में तस्यास्तित्वम एव दो संधी का प्रयोग हुआ है, आप सभी जानते हैं, संस्कृत में किसी स तो किमत्र रक्त ग्रहे मिथेन अस्तिवा ना क्यार उस रक्त ग्रह में अर्थात मंगल ग्रह में मिथेन है अथवा नहीं है तस्य अस्तित्वम यदि उसका अस्तित्व है तो जैवी कम क्रिया कलाप मिर्दी सती तो जैवी क्रिया कलाप जो है वहाँ नियत है निश्चित है यहां पता चल जाता है तो निश्चीतरुप से जैवी क्रियकलाप संभव है यह वज्ञानिक जो है निश्चीतरुप से कहने में समर्थ होंगे है किन्तव अभी क्या है यह एते फ्रस्ण हैं अभी ये सोध हैं ति क्यों प्रश्ण हैं अभी ये सोध के विश्ञा ultimate से इसने कि अद्यक्षी स्थ सभी प्रश्ण कौन कोन से प्रश्ण क्या मंगल में जीवन था या केवल ब्रह्माण में किवल प्रित्थी पर ही जीवन है अन्य ग्रह पर नहीं है क्या मंगल ग्रह में जल है कि वहां की संरचना कैसी है वहां का वातावरण कैसा है वहां के वातावरण में खनीच पदार्थ है अथ्वा नहीं जल का अस्तित्व है की नहीं वहां मीथेन है की नहीं वहां जैवी ज़्यानिक इस ठिक ठिक निश्कर्श पर नहीं पहुचे हैं इस खोज में लगे हुए हैं खलू असमाकम मंगल यान कायर क्रमह समग्रांतरिक छणवेशनश्य सोध कायर क्रमश्य आदर्स भूतह खलू निश्चितरूप से या निश्चय ही खलू या अव्याईपद है निश्चय वाचक अव्याईपद है इसलिए खलू निश्चय ही या निश्चितरूप से असमाकम हमारा अर्था भारत का मंगल यान कायर क्रमह मंगल यान कायर क्रम था जो इसरो से संचालित हो रहा था समग्र अंतरिक्ष अन्वेशनस्य समग्र धन अंतरिक्ष धन अन्वेशनस्य यहाँ पर दिर्गस्वरसंदी का प्रयग हुआ है अन्वेशनस्य यहाँ पर दिर्गस्वरसंदी का प्रयग हुआ है तो आदर्स भूत है तो निश्चित रूप से हमारा यह भारत का मंगल यान कारक्रम संपूर्ण अंतरिक्ष अन्वेशन के सोध कारक्रम का आदर्स भूत है क्योंकि पहली बार में ही यह कारक्रम जो है सफल हुआ ठीक है जितना मेहनत लगना जितने वग्यानिकों ने अथक परिश्रम किया उनका परिश्रम सफल हुआ इसलिए यह समग्र अंतरिक्ष अन्वेशन जैसे कारक्रमों के लिए सोध कारक्रमों के लिए यह आदर्स भूत सिद्ध हुआ है अस्य साफल्यन इसकी सफलता से यह सफल हुआ इसलिए अस्य साफल्यन अंतरिक्ष भारतस्य प्रभाव उतकर्सताम प्रापनोत इसलिए इसकी सफलता से अंतरिक्ष अंतरिक्ष में यह कहें कि अंतरिक्ष ज्यान के संबंध में भारतस्य प्रभाव भारत का प्रभाव उतकर सता को, मुचाई को, उन्नती को प्राप्नोत प्राप्त किया तो मंगल यान कारेक्रम भारत ने पहली बार किया और पहली बार में हैं सफल हो गए इसलिए भारत का जो प्रभाव है पूरे विश्व में अंतरिक्ष ज्यान के विशय में भारत का नाम रोसन कर गया भारत की उन्नती या कहें कि भारत की जो तक्निकी कौसल है इसकी उन्नती को दरसाता है इसलिए दिखा है अश्य साफलेन इसकी सफलता से अंतरिक्ष में अर्थात अंतरिक्ष ज्यान के संबंध में भारत से प्रभाव है भारत का प्रभाव उतकर सताम प्रापनोत उन्नती को प्राप्त किया अर्थात भारत का नाम जो है अग्रणी देशों में है अनेन अंतरीक्ष व्यवसायस्य अवसरह आयास्यती यूवानस्यापी सक्रियाह भविश्यंती अनेन यहां पर तृतिय भक्ती एक वचन का प्रेव हुआ है इस से अंतरिक्ष व्यावसायस्य, अंतरिक्ष व्यावसाय के आवसरह, अर्थात अंतरिक्ष के संदर्भ में जो जानना चाहते हैं, जो रोजगार प्राप्त करना चाहते हैं, जो वैग्यानिक दृष्टी को उन रखते हैं, ऐसे लोगों के लिए आवसरह आयास्यती, आवसर आए युवानाह युवामूल सब्द है और इसका बहुवचन का यहां प्रयोग हुआ है तो युवानाह युवाओं के युवानाह धन च्धन अपिए युवानाशचापी और युवाओं के लिए भी सक्रियाह भविशंति तो और अधिक युवा जो है इस और सक्रिय होंगे देखें यह कारक्रम पहली बार भारत ने किया और पहली बार में सफल होगा इसलिए इस कारक्रम से इस कारक्रम के कारण से लोगों के रिवची अंतरिक्ष व्यावसाय की और जाग्रित होगी और लोग इस कारक्रम की और ज नहीं कि अधिक से अधिक युवा अंत्रिक्ष अध्यन के लिए सक्कृय होंगे भुष्यंति भूधातु है लेटलकार प्रथम पुरुस भहुवचन के हैं रूप है। बूधा तो लिटलकार में रूप होता है भविष्यती भविष्यता भविष्यन्ती भविष्यन्ती यह भवचन का रूप है तो अधिक से अधिक युवा जो है इस ऐसे कारेक्रमों के लिए आगे आएंगे तो प्यारे बच्चों अभी हमने यह पाठ पढ़ा मंगल यानम त तो अनिश्चित रुप से भारत की जो प्रगती है अंतरिक्ष ज्यान के छेत्र में उसके विशय में हमें महत महत पून जानकारियां प्राप्त हुई और मंगल यान को भेजने में और कौन-कौन से देश सक्रिय थे, वे किस प्रकार से सफलता प्राप्त किये, कितनी बार में और भारत ने जब यह कारक्रम अपने हाथों में लिया, तो किस तरह से कम व्याय में इस कारे को साध लिया, और कैसे तकनीकी कौसल जैसे तरल मोटर विधी, प्रविधी काईन होने प्रयोग किया, और साथ ही यह जो कारक्रम रहा इसके विभिन उद्देश्य हैं, जिन पर अभी काम किया जा रहा है, और यह सब से इस कारक्रम के सफलता से पूरे विष्व का ध्यान भारत की और केंद्रित हुआ है, यह हम सब के लिए गौवरों का विशय है, और अब अंतरिक्ष विज्ञान के अध्यान के अध्यान के लिए अनेक विध्यार्थी, सोधार्थी जो है आगे आये हैं, तो निश्चित रूप से अंतरिक्ष अध्यान का जो छेत्र है, यह व्यावसाय की दृष्टी से या युवाओं की दृष्टी से निश्चित रूप से भावी दृष्टी कोन विक्सित करने में समर्थ हो रहा है, आईए, इस पाठ के हम सब्दार्थ देखते हैं, प्यारे बच्चों, पाठ में जो सब्दार्थ दिये हुए हैं, वैसे तो हमने पाठ का अध्यन किया, तो उसमें विभिन जो पद हैं, उन सभी के अर्थ को हमने समझने और समझाने का प्रयास किया, साथे साथ जो पद हैं, उनके रूप को भी हमने समझने का प्रयास किया, फिर भी पाठांत में जो सब्दार्थ दिये हुए हैं, आईए, हम उन्हें देखते हैं। प्रतिभाती दिखाई देता है, प्राविधिक कौसलम तकनिकी कुसलता या तकनिकी कौसल, खृष्टाब्द इसका तातपर होता है इस्वी, और खृष्टाब्द मतलब इस्वी सन में, व्याई भूतम घर्च हुआ, चंद्र कक्छा प्रवेसाय, चंद्रमा के कक्छा में प करोत किया, एतावन मंदम इतना धिमा, वी लुपतत्वं खोजाना, अधिगतम प्राप्त होना, सब्तधा सात बार, आहो स्वित अथवा, आयाश्यति आयेगा, अपि कमत्रावा, चंद्र कलब होता है भी, च, और, तो ये तो हो गए इस पाठ में जो दिये हुए सब्दार्थ हैं वो, और साथ ही साथ पाठ में कुछ वैज्ञानिक या कहें कि पारिभासिक सब्दावल्यों का भी प्रयोग हुआ है, तो आईए, उन्हें देखते हैं, पारिभासिक सब् अल्याह बोधह, इसरो, यह इंडियन स्पेस रिसर्च आर्गे नाइजेशन यानि भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का संचिप्त रूप है, जिसका मुख्याल है, बेंगलोर में है, बेंगलोर जिसको आजकर बेंगलोरू भी कहा जाता है, यहां है, संस्थान का मुख्य कारिय भारत के लिए अंतरिक्ष संबंधि तकनीकी उपलब्ध कराना है, माम, मार्स आर्बिटर मिशन, इसको मार्स कहा जाता है, तो हिंदी में इसका नाम होता है, मंगल कक्षित्र मिशन, भारतिय मंगल यान परियोजना का अवचारिक नाम, मैरिनर 9 या मैरिनर 9 प्रथम अंतरिक्ष विमान था, जिसने किसी दूसरे ग्रह पर दस्तक दी, अमेरिकी अंतरिक्ष यान मैरिनर 9 तीस मैं 1971 को मंगल की कक्षा में प्रवेश किया, नासा, National Aeronautics and Space Administration यानी राष्ट्रिय वैमानी की और अंतरिक्ष प्रबंधन का यह संचिप्त रूप है, यह संयुक्त राज्य अमेरिका की सरकार की साखा है, जो अंतरिक्ष अन्वेशन वैज्ञानिक खोज तथा वैमानी की संसोधन से संबध है, मावेन अर्था, मार्ष एस मास्फेर एंड वालेट टाइल इवोलिशन का संचिप्त रूप है, नासा के द्वारा यह मंगल ग्रह के परिवेश का अध्यान हेतू बनाया गया अंतरिक्ष सोधयान है, पोलर सेटेलाइट लांच वेहिकल यानी द्रूविय उपग्रह प्रक्षेपन यान का यह संचिप्त रूप है, यान के मार्ग परिवर्तन में कठिन्ता के कारण, मंगल यान को भेजा जा रहा थो, यान के गती जो था उस पर नियंतरन करना बहुत आवर्शक था, तो मंगल अपनी और यान को खीच लेता, जिससे मंगल की सतह से यान टकरा कर नश्ट हो जाता, और यदि गती अधिक तिवर हो जाती, तो यान मंगल की कक्छा से बाहर ही हो जाता, अतह मामला गुरुत्वा कर्षण से तालमिल बैठाने का था,